हेलो एवरीवन, आज है ट्वेल्थ नवंबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Jio Financial Services के बारे में। तीन सौ पंद्रह रुपए के आसपास शेयर ट्रेड कर रहा है, एक परसेंट की तेजी देखने को मिली है, जबकि पिछले एक महीने का ग्राफ देखो तो काफ़ी अप्स एंड डाउन से गुजरा है। साढ़े सात परसेंट का फॉल दिखाया है, एक मेजर फॉल आया था तीन सौ ग्यारह पे गया था, तेज़ी देखने को मिली दो दिन में, फिर से यहाँ पर गिरावट देखने को मिल रही है, फिर से वहीं पर आ रहा है जहाँ से ये तेज़ी दिखाई थी इसने। बात करेंगे वीडियो में इस कंपनी के बारे में, क्योंकि देखो फ्यूचर प्लान्स तो इसके बहुत अच्छे हैं, सुनने में बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन शेयर प्राइस अभी के टाइम पे अगर आप देखोगे तो लगातार एक बड़े करेक्शन से गुजर रहा है। तकरीबन तीन सौ पचानवे रुपये से गिरकर नीचे आया है और बीच में अगर अटेम्प्ट भी करे हैं तो फिर गिरा है ये। तो बात करना बनता भी है कि इस कंपनी के अराउंड क्या क्या खबरें चल रही है, क्या क्या बिजनेस को लेकर कंपनी प्लान कर रही है और क्या चल रहा है, ठीक है। तो देखिए वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Jio Financial Services तीन सौ पंद्रह रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है, चालीस परसेंट की तेज़ी एक साल में देखने को मिली है। हालांकि पैसा इसने बीच में डबल भी कर दिया था और ये तेज़ी तब आई थी जब कई सारी खबरें थी इस कंपनी के अराउंड कि निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी का पार्ट बन सकता है, बी एस ई हंड्रेड का ये पार्ट बन सकता है, पेटीएम के बिजनेस को खरीद सकता है, ब्रोकिंग बिजनेस इनका लॉन्च होने वाला है, म्यूचुअल फंड के बिजनेस में एंट्री हो रही है, इसके अलावा रेंटिंग के बिजनेस में कंपनी बड़ा इन्वेस्टमेंट कर रही है। बहुत सारी खबरें थी, खबरें ही खबरें थी। ब्लैक रॉक के साथ पार्टनर करा था ए एम सी को लेकर, बहुत सारी खबरें थी यहाँ पर। लेकिन बाद में अगर आप देखो तो लगातार गिरावट या फिर कह लो करेक्शन कह लो वो चल रहा है और डेफिनेटली बड़ा करेक्शन मैं कहूँगा इसको। लेकिन फिर भी एक मेजर सपोर्ट लेवल के आसपास ये अभी बैठ रहा है, जो कि तीन सौ से तीन सौ दस रुपये के आसपास देखने को मिल रहा है। कंपनी का अगर आज वॉल्यूम देखोगे तो बाजार जस्ट अभी खुला है और ऑलमोस्ट पंद्रह सोलह करोड़ के आसपास शेयर यहाँ पर, मतलब सॉरी सोलह लाख के आसपास के शेयर यहाँ पर ट्रेड हो चुके हैं। कंपनी अगर आप देखो तो दो लाख करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। अब काफ़ी लोग ये कहते हैं कि कंपनी इतना प्रॉफिट नहीं कर रही, फिर भी इतना मार्केट कैप इतना ज़्यादा क्यों है। अब लोग इसको बैंक के साथ कंपेयर करेंगे कि एक्सिस बैंक का इतना सारा प्रॉफिट कर रही रेवेन्यू है और इसका मार्केट कैप इतना है और इसका मार्केट कैप इतना हो गया जबकि रेवेन्यू प्रॉफिट कुछ भी नहीं। तो अगेन मैं कह दूँ कंपनी का जो मार्केट कैप अगर आप देख रहे हो मतलब दो लाख करोड़, ठीक है, उनमें से अगर आप इनका इन्वेस्टमेंट ही देखोगे, जैसे कि रिलायंस इंडस्ट्रीज़ में तकरीबन साढ़े छः परसेंट का स्टेक ये ओन करते हैं, अगर आप उसी का वैल्यू भी अगर आप निकालते हो तो वो ही तकरीबन एक लाख पच्चीस से एक लाख तीस हज़ार करोड़ का वही बनता है, ठीक है। उनका बाकी इन्वेस्टमेंट अलग हो गए, कंपनी का जो भी बिजनेस चल रहा है उनका खुद का वैल्यूएशन कुछ अलग हो गया वहाँ पर। तो मेरे हिसाब से कोई छोटा मार्केट कैप मतलब, मतलब डिज़र्व करता है, ठीक है, ये इतना मार्केट कैप, ऐसा नहीं कि डिज़र्व नहीं करता, डिज़र्व करता है ये इतना मार्केट कैप। और जहाँ तक बात करी जाए इस कंपनी में तो अब फिफ्टी फिफ्टी का रेशियो है according to money control user. और कंपनी अगर आप देखो तो सबसे पहले इनके रिजल्ट्स हाल फिलहाल में आए थे, डिविडेंड हालांकि ये पे नहीं कर रहा है और मुझे नहीं लगता कि ये एटलीस्ट एक दो साल तक डिविडेंड पे करेगा। रीज़न सिंपल है क्योंकि देखो कंपनी अभी जो है वो एक्सपांशन मोड में है, अभी कंपनी लगातार पैसा डाल रही है, यहाँ पर बहुत सारे बिजनेस इनको ओपन करने हैं। अगर आप इनकी वेबसाइट पे चले जाओगे तो कंपनी का जो बिजनेस है, इंस्टेंट लोन का बिजनेस तो है ही इनका, ठीक है, लेकिन यहाँ पर भी ये लोग एक स्टेप आगे जाएंगे और म्यूचुअल फंड्स के अगेंस्ट में लोन देना स्टार्ट करेंगे। इसके अलावा होम लोन, होम लोन भी देंगे। जो बजाज हाउसिंग फाइनेंस है उसका डायरेक्ट कंपटीटर कह लो आप इसको, या फिर बाकी जो बैंक्स है उनका भी डायरेक्ट कंपटीटर आप कह लो। तो होम लोन देना स्टार्ट करेंगे, जिससे बड़े टिकट्स के लोन साइज होंगे, जिससे कंपनी का रेवेन्यू प्रॉफिट और ज़्यादा बड़े पैमाने पर आपको बढ़ता नजर आएगा। दूसरा इंश्योरेंस का बिजनेस, देखो इंश्योरेंस अपने आप में बहुत बड़ी इंडस्ट्री है और वहाँ पर रिलायंस जैसे बड़े प्लेयर का आना बड़ी बात है। तो इंश्योरेंस यहाँ पर डिजिटल बैंकिंग की बात करो, यूपीआई पेमेंट्स की बात करो, म्यूचुअल फंड्स की बात करो, कंपनी वहाँ पर भी है, मतलब होने वाली है, ठीक है। असेट मैनेजमेंट की बात करो, कंपनी वहाँ पर भी होने वाली है। वेल्थ मैनेजमेंट अगर आप देखो, कंपनी वहाँ पर भी है। ब्रोकिंग, ज़रोदा ग्रो की सीधी टक्कर होने वाली है इनसे, ठीक है। ब्रोकिंग के बिजनेस में कंपनी आने वाली है। भैया रिलायंस हम जानते हैं कि बहुत सारे पैसों के साथ जब वो आता है तो बहुत सारे डिस्काउंट भी लेकर आता है, एक अच्छा टेक भी लेकर आ सकता है, कुछ कह नहीं सकते क्योंकि लंबे समय से इसके ऊपर काम चल रहा है। रेंटिंग का भी इनका बिजनेस, जो डिवाइसेस हो गया वो सब रेंटिंग का भी इनका बिजनेस होने वाला है। क्रेडिट कार्ड का भी इनका बिजनेस होने वाला है। तो भैया एक नहीं बहुत सारे बिजनेस है। और जो फाइनेंस की बात आती है तो इनकी खुद की जियो फाइनेंस ऐप भी लॉन्च हो चुकी है, ठीक है। Jio finance app beta version में लॉन्च हो चुकी है। वहाँ पर फाइनेंस से रिलेटेड सारी की सारी क्वेरीज से लेकर सब कुछ आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो भैया पूरा का पूरा जो एक इकोसिस्टम अभी तैयार हो रहा है कि अगर आपको लोन चाहिए हम ही से लो, अगर आपको इन्वेस्ट करना है Stock Market में हमारा ब्रोकिंग का भी आएगा, अगर भैया आपको म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना है हमारा खुद का प्लेटफॉर्म है, अगर आपको शॉपिंग करनी है तब भी हमारे खुद के कई सारे प्लेटफॉर्म्स हैं। यहाँ पर एजीओ में अगर आप चाहो तो वो कर सकते हो, अगर आप यहाँ पर ग्रोसरीज वगैरह है तो भैया इनका रिलायंस रिटेल आ गया यहाँ पर, ठीक है। सबके मैनेज करने के लिए आपको सिम चाहिए वो भी है हमारा। तो पूरा इकोसिस्टम अभी तैयार हो रहा है और क्रॉस सेलिंग जिसको हम कहते हैं वो भी आपको यहाँ पर बड़े पैमाने पर देखने को मिल सकती है, क्योंकि बहुत बड़ा यूज़र बेस कह लो, डेटा बेस कह लो, जो कि जियो के पास है, जिसका इस्तेमाल ये लोग कर सकते हैं। और कंपनी अगर आप यहाँ पर इनके पी रेशियो को देखोगे तो 123 का, जो कि बहुत महंगा है, ये बहुत महंगा है ये, क्योंकि सेक्टर पी सिर्फ सिर्फ 17 का है। लेकिन इसको प्रीमियम वैल्यूएशन भी इसलिए दिया जा रहा है कि शायद आने वाले टाइम में जब इनके बिजनेस ओपन अप होंगे तो इनके रेवेन्यू में, इनके प्रॉफिट्स में एक बहुत बड़ी तेज़ी हमें देखने को, क्योंकि देखो अभी इनके प्रॉफिट्स कुछ ज़्यादा है नहीं, 300 करोड़ के प्रॉफिट होते हैं और 500 करोड़ से भी कम के रेवेन्यू होते हैं इनके, जो इनके एग्जिस्टिंग बिजनेस से आ रहे हैं। लेकिन आने वाले टाइम में जब अलग अलग जो मतलब जितने बिजनेस मैंने आपको यहाँ पर गिनाए, ठीक है, वो अपने आप में इतना पोटेंशियल रखते हैं कि भाई 500-600 का करोड़ का रेवेन्यू लाना इनके लिए आराम की बात होगी, आसान होगा इनके लिए, ठीक है।
कुछ सालों बाद, ठीक है, ऐसा नहीं, इनका पहले लॉन्च होना ज़रूरी है। तो अगर वहीं से हर बिजनेस से अगर रेवेन्यू कंट्रीब्यूट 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 होकर आएगा तो इनके रेवेन्यू प्रॉफिट्स और ज़्यादा बढ़ेंगे। तो यही एक वजह है कि इनको इतना, और जब रेवेन्यू प्रॉफिट बढ़ेंगे तो जो पी रेशियो है वो भी एडजस्ट होगा, क्योंकि वो एक्चुअली में होता प्राइस टू अर्निंग रेशियो ही है कि कितना प्राइस और कितना अर्न, अर्न कर रही है कंपनी। अगर कंपनी ज़्यादा रेवेन्यू कमाएगी, ज़्यादा प्रॉफिट कमाएगी, तो वो प्राइस टू अर्निंग रेशियो भी उस हिसाब से एडजस्ट होता है। जहाँ तक शेयर होल्डिंग के बारे में अगर हम बात करें, प्रमोटर की 47.12% की होल्डिंग है, रिलायंस है इसके प्रमोटर। यहाँ पर म्यूचुअल फंड 4.17% पर है, जो पहले 4.04, पहली बार सितंबर क्वार्टर में खरीदारी करी है म्यूचुअल फंड ने, वरना लिस्टिंग से लेकर अब तक वो बेच ही रहे थे। डोमेस्टिक 7.84% से और घट के 7.32 पर आए हैं, बिकवाली ही करी है। एफ आई एल्स भी लगातार बेच ही रहा है, यहाँ पर लगातार बेच रहा है, ठीक है, और 16.88 पर आए हैं। तो सिर्फ म्यूचुअल फंड इकलौता है जिसने खरीदारी करी है सितंबर क्वार्टर में, इंस्टीट्यूशन की मैं बात करूँ, ठीक है, वरना डोमेस्टिक और एफ आई एल्स दोनों ने यहाँ पर बिकवाली करी है। रिटेल तो लगातार खरीदारी करे जा रहा है, यहाँ पर 16.58 पे आ, सॉरी 16.56 पे आ चुका है, और अदर पार्टी 7.95% का स्टेक यहाँ पर लेकर बैठे हुए हैं। ओवरऑल अगर बात करूँ जियो फाइनेंशियल को लेकर, देखो कंपनी जो है वो ख़राब नहीं है, लेकिन अभी बाज़ार का मूड ही कुछ खास अच्छा नहीं है, और ऐसे में जाहिर सी बात है आपको करेक्शन देखने को मिलते हैं, और वो यहाँ पर देखने को मिल भी रहे हैं, मिल भी रहे हैं। तो देखिए मैं इतना ही कहूँगा आपसे कि नज़र रखिए इस कंपनी के ऊपर, और यही कहूँगा कि कंपनी ख़राब नहीं है, लेकिन बाज़ार थोड़ा बहुत अप्स एंड डाउन्स वाला ज़रूर है। और कंपनी का जो जब खबरें आना स्टार्ट होगी इसके अराउंड, तब शायद एक अच्छी तेज़ी आप एक्सपेक्ट करोगे, क्योंकि बहुत सारे बिजनेस कंपनी करने वाली है और भैया खबरें ही नहीं आ रही लॉन्चिंग को लेकर। जब वो आ जाएगी चीज़ें बेहतर होती नज़र आ सकती है। देखो अगेन, देखो ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई भी इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है। अगर आप खरीदारी बिकवाली करते हो तो अपने financial Advisor की सलाह जरूर लीजिएगा। वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ, पसंद आए हो तो लाइक करो, शेयर करो चैनल अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Jio Financial Services के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.